So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में बात होगी वेदांता, TATA STEEL और बात होगी NHPC लिमिटेड के बारे में। सो गाइस, ये तीन बेहतरीन शेयर्स हैं और बिल्कुल यहाँ पर इनके लेवल्स देखेंगे और वेदांता के लिए तो कल एक बड़ा दिन है। तो गाइस बिल्कुल क्वार्टर थ्री ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के रिजल्ट्स अनाउंस होने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक देखना क्योंकि ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल आपके लिए होने वाला है। तो प्लीज़ गाइस वीडियो को आगे कंटिन्यू करो, उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सो वेदांता लिमिटेड यहाँ पर लास्ट ट्रेडिंग सीजन हमें यहाँ पर गिरावट के साथ क्लोजिंग देता नजर आया। दो रुपये चालीस पैसे तक की गिरावट रही, तीन सौ सत्ताईस रुपये पे इसने क्लोजिंग दी zero point seventy three percent के बेसिस पे। और गाइस वही अगर देखें लास्ट वन मंथ में इस शेयर ने अच्छे रिटर्न्स दिए हैं। लास्ट वन मंथ में अगर देखा जाए गाइस उन्नीस रुपये साठ पैसे तक की ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी six point thirty seven percent के बेसिस पे। और वही अगर देखें लास्ट सिक्स मंथ में भी stock eighty three point eighty five rupees के अराउंड ग्रोथ यहाँ पर बता चुका है thirty four point forty five percent के बेसिस पे। और गाइस वही अगर देखें तो यहाँ पर वेदांता क्वार्टर थ्री रिजल्ट्स यहाँ पर जो है डिविडेंड अनाउंस होगा और डिविडेंड अनाउंस होगा और रिजल्ट्स भी अनाउंस होंगे फ्राइडे के दिन यानी कल के दिन। तो कल का दिन इंपॉर्टेंट है। और वही अगर देखें तो काफ़ी लोग पॉजिटिव है, काफ़ी लोग यानी अगर देखें हंड्रेड परसेंट लोग आपको यहाँ पर पॉजिटिव नज़र आएंगे गाइस। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट लोग यहाँ पर पॉजिटिव नज़र आएंगे, जिसमें एटी नाइन परसेंट लोग बाय करने के लिए कह रहे हैं, इलेवन परसेंट लोग होल्ड करने के लिए कह रहे हैं। तो यही से अंदाज़ा लगा सकते हो कि कल बिल्कुल धमाका होगा। और गाइस दो फरवरी यहाँ पर अगर देखें डिविडेंड की डेट ऑलरेडी यहाँ पर अनाउंसड है। और वही अगर देखें तो कल के दिन कितना हमें डिविडेंड मिलता है पता चल जाएगा। इंटीरियम डिविडेंड यहाँ पर बिल्कुल अनाउंस करेगी कंपनी। तो बिल्कुल गाइस कल यहाँ पर जो ये ब्लैंक है, जो यहाँ पर ज़ीरो नंबर्स है और बिल्कुल कन्वर्ट हो सकते हैं पंद्रह रुपये सत्रह रुपये, इतना डिविडेंड तो हमें मिलेगा क्योंकि एवरेज इतना तो ये डिविडेंड देता ही है। साल में लगभग दो से तीन बार डिविडेंड हमें मिलते हैं। तो दो हज़ार तेईस की शुरुआत यहाँ पर बिल्कुल डिविडेंड से होने वाली है वेदांता लिमिटेड में। तो बिल्कुल गाइस कल का दिन इंपॉर्टेंट है, सत्ताईस जनवरी दो हज़ार तेईस क्वार्टर क्वार्टरली रिजल्ट, साथ ही बात होगी इंटरिम डिविडेंड बिल्कुल अनाउंस होगा, जैसे ही अनाउंस होता है वीडियो में बना दूंगा। और वही अगर देखें तो स्टॉक में ऊपर के लेवल से रिजेक्शन हमें मिले हैं, तो कल के लिए पॉजिटिव है हम, क्योंकि यहाँ पर एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है। और यहाँ पर कल इस लेवल को, क्योंकि यहाँ से भी रिजेक्शन है तो इस लेवल को ब्रेक करता है तो यहाँ से एक अच्छा मोमेंटम आएगा। ब्रेकआउट अगर मिलता है तीन सौ छत्तीस रुपये से लेकर तीन सौ चालीस रुपये तक ये जा सकता है। और वही अगर देखें तो शेयर में पहले यहीं पे कंसोलिडेशन हुआ, फिर उसके बाद एक फॉल हमें देखने को मिला, फिर उसके बाद सपोर्ट इसने लिया, फिर यहाँ पर ऊपर गया, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ पर कई सारे ऐसे मोमेंटम नजर आया है। ब्रेकआउट यहाँ पर मिल चुका है और यही से सस्टेन करके ये शेयर ऊपर की ओर जा सकता है गाइस। और वही ये बात कर सकते हैं यहाँ पर अगर देखें तीन सौ चालीस रुपये के लेवल भी स्टॉक में अचीव होने वाले हैं। तीन सौ चालीस रुपये के लेवल भी शेयर में अचीव होने वाले हैं, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। सो गाइस अब बात करेंगे TATA STEEL लिमिटेड के बारे में भी। TATA STEEL लिमिटेड भी यहाँ पर डिविडेंड अनाउंस कर सकता है।
और उसके बारे में बात करेंगे और बात करेंगे NHPC, वो भी डिविडेंड अनाउंस कर सकता है। बट TATA STEEL में अगर देखें तो वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी वन rupees के अराउंड यहाँ पर अगर देखें शेयर हमें क्लोजिंग देता हुआ नजर आया है। और गाइस वही अगर देखें साठ पैसे तक की बढ़त हमें देखने को मिली है ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी परसेंट के बेसिस पे। और वन मंथ में अगर आप देखते हो तो यहाँ पर nine point eighty five rupees के अराउंड शेयर में ग्रोथ है। और वही अगर देखें eight point eighty six percent के बेसिस पे ग्रोथ आपको नज़र आ रही है और बिल्कुल एक अच्छा तगड़ा मोमेंटम नज़र आने वाला है इस शेयर में भी। सिक्स मंथ के टाइम फ्रेम पर अगर आप देखते हो twenty five point zero six percent के बेसिस पे शेयर twenty six point twelve percent के बेसिस पे बढ़ा है, पच्चीस रुपये तक की बढ़त है। और स्टॉक में अगर आप देखो तो बिल्कुल लोग पॉजिटिव यहाँ पर आपको नज़र आने वाले हैं। यहाँ पर अगर देखिए गाइस 92% लोग हैं बाय करने के लिए कहने वाले, 4% लोग हैं होल्ड करने के लिए कहने वाले, यानी अगर देखा जाए स्टॉक में आपको 96% लोग यहाँ पर पॉजिटिव नज़र आएंगे। 96% लोग यहाँ पर आपको पॉजिटिव नज़र आने वाले हैं, तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। और गाइस वही अगर देखें तो 6 फरवरी को यहाँ पर भी डिविडेंड का अनाउंसमेंट हो सकता है। बिल्कुल गाइस यहाँ पर डिविडेंड का अनाउंसमेंट हो सकता है, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। 6 फरवरी 2023 क्वार्टरली रिजल्ट्स अनाउंस हो गया और जब भी हमने रिजल्ट्स आते हुए देखे हैं यहाँ पर हमें डिविडेंड भी, डिविडेंड का भी कुछ ना कुछ हिंट मिलता है, तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है गाइस। बढ़ते आगे। सो, अब बात होंगी NHPC लिमिटेड के बारे में। सो गाइस NHPC लिमिटेड यहाँ पर अगर आप देखते हो तो स्टॉक में हमें लास्ट ट्रेडिंग सीजन यहाँ पर हल्की सी बढ़त देखने को मिली, जहाँ मार्केट डाउन था वहाँ स्टॉक अच्छे अच्छे रिटर्न्स दे रहा था, हल्के रिटर्न्स दे रहा था। 20 पैसे तक की ग्रोथ है स्टॉक में 0.46% के बेसिस पे। 43.70 रुपीज़ के अराउंड अगर देखें स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। वही अगर देखें वन मंथ के टाइम फ्रेम पर स्टॉक में अच्छी ग्रोथ नजर आई है। एक महीने में स्टॉक चार रुपये पचपन पैसे तक बढ़ चुका है eleven point sixty two percent के बेसिस पे। और गैस वही अगर देखें सिक्स मंथ के टाइम फ्रेम पर भी दस रुपये सत्तर पैसे तक की ग्रोथ ये शेयर बता चुका है thirty two point forty two percent के बेसिस पे। और वहाँ अगर देखा जाए स्टॉक में एक फॉल भी देखने को मिल रहा है, स्टॉक में एक ब्रेकआउट भी है, शेयर यहीं से ऊपर की ओर जा सकता है। तो कल हाई पॉसिबिलिटीज है कि 45, 47, 46 रुपीज़ के लेवल अचीव हो। तो कैसे अचीव हो गया वो भी मैं बताने वाला हूँ। और वॉल्यूम की बात करूँ तो बिल्कुल करोड़ में यहाँ पर डील हुई है, बिल्कुल एक करोड़ के अराउंड की यहाँ पर डिलीवरी उठाई गई है। यस्टरडे की बात करें तो एक करोड़ के अराउंड की ही डील आपको देखने को मिलेगी। और जो यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाले हैं इसके जो रिजल्ट्स है, क्वार्टरली जो रिजल्ट्स है वो अनाउंस हो गए और इंटरिम डिविडेंड भी अनाउंस होगा। तो बिल्कुल गाइस यहाँ पर 7 फरवरी 2023 है। यहाँ पर TATA STEEL में मैंने कंफर्मली हम नहीं बता सकते कि डिविडेंड मिलेगा, बट वेदांता और NHPC यहाँ पर कंफर्म डबल डिविडेंड धमाका होने वाला है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। 7 फरवरी 2023 इंटरिम डिविडेंड आपको मिलेगा गाइस, तो बिल्कुल यहाँ पर आप पॉजिटिव रह सकते हो। लेवल्स इंपॉर्टेंट है, तो पहले अब बात कर लेते हैं लेवल्स की।
सो यहाँ पर आप देख सकते हो NHPC, जो NHPC लिमिटेड है, स्टॉक में पहले जो यहाँ पर हमने देखा है लास्ट ट्रेडिंग सेशन कुछ गिरावटें देखने को मिली है। यहाँ से स्टॉक में गिरावट आई थी, यहाँ से स्टॉक में गिरावट आई थी, बिल्कुल गिरावट हमें फेस करना पड़े थे इस पर्टिकुलर लेवल से, हमें रिजेक्शंस फेस करना पड़े थे। बट उसके बाद अगर देखिए स्टॉक में यही पर्टिकुलर लेवल को जैसे इसने ब्रेक किया, वैसे ही यहाँ पर फोर्टी सिक्स रुपीज़ के अराउंड तक के लेवल यहाँ पर अचीव है। एक अच्छे ब्रेकआउट्स यहाँ पर हमें मिले, स्टॉक ऊपर गया, सस्टेन करके स्टॉक ने अच्छे हाइज लगाया। फिर उसके बाद अगर आप देखोगे तो ऊपर के कुछ लेवल से हमें रिजेक्शंस भी देखने को मिले, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो रिजेक्शन मिला, यहाँ पर रिजेक्शन मिला, यहाँ पर रिजेक्शन मिला। फिर उसके बाद यहाँ पर स्टॉक आप देखोगे तो बिल्कुल एक सस्टेन करता हुआ नज़र आया है और यहाँ पर बिल्कुल यस एक ब्रेकआउट्स हमें देखने को मिले, स्टॉक सस्टेन करके ऊपर गया, इस रिजेक्शंस मिले, यहाँ पर सपोर्ट लेके स्टॉक ऊपर गया, फिर सपोर्ट लेके ऊपर गया। और उसके बाद अगर आप देखते हो तो इस पर्टिकुलर, अ, ट्रेंड लाइन को इसने ब्रेक किया ऊपर की ओर और ब्रेक करते से ही स्टॉक यहाँ से बढ़ता हुआ नज़र आने वाला है और यही से ही स्टॉक अच्छा खासा मोमेंटम बता सकता है। फोर्टी सिक्स रुपीज़ से लेके फोर्टी सेवन रुपीज़ तक के लेवल भी स्टॉक में अचीव हो सकते हैं, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। तो बिल्कुल गाइस एज अ लॉन्ग टर्म के बेसिस पे तो यहाँ पर आपको पॉजिटिव रहना है, शॉर्ट टर्म के बेसिस पे भी आपको अच्छे रिटर्न्स यहाँ पर मिलने वाले हैं। अ, कुछ क्योंकि लेवल्स ही ऐसे हमें दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पर भी अगर आप देखते हो तो जो थर्टी मिनट के चार्ट फ्रेम पर है, जो कल का दिन है इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कल एक अच्छा तगड़ा ब्रेकआउट हमें मिल सकता है। क्योंकि यहाँ पर अगर देखें गाइस तो स्टॉक में कहीं ना कहीं इस लेवल से भी हमें ब्रेकआउट मिला, उसके बाद भी अगर आप देखते हो यहाँ पर भी आपको सपोर्ट मिला। तो पहले तो यहाँ पर एक head and shoulder type pattern बना था, एक inverted head and shoulder type pattern. Breakout मिलते से ही स्टॉक ने हाइज लगा दिए, फिर स्टॉक नीचे आया, फिर यहाँ से ऊपर की ओर जा रहा है, कहीं ना कहीं यहाँ पर एक सपोर्ट ही है और जो इसे ऊपर ले जा रहा है, बिल्कुल आप देख सकते हो एक सपोर्ट है स्टॉक में, तो यहाँ से मोमेंटम है। तो कल के दिन यहाँ पर अगर ब्रेकआउट मिलता है तो यहाँ से जो मोमेंटम है और भी बड़े हमें देखने को मिल सकते हैं। सो गाइस काफ़ी कुछ बातें कर चुके हैं हम तीनों ही शेयर्स को लेकर इस वीडियो में। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना। Thank you.